नमस्ते ड्याव ईवर्स तो इस वीडियो में हम लोग फ्रॉणैफट के। पाथ क्र hash Telesaf to reference के लिएक यह उसी के बात करेंगे। हम लोग mathematical analysis कभी और efficacy तो देखिए, fromhofer ने single slit यूज़ किया, तो slit क्या होता है, पहले आप यह समझ लिजे कि slit क्या होता है जैसे कि अगर माल लीजे हमारे पास ये कोई ऐसे एक source लिए एक cardboard है अगर इस cardboard में हम लोग क्या करें, यहाँ पर कहीं पर एक hole कर दें तो इस hole से क्या होगा, light जो आएगी, यह light क्या होगा, easily pass कर पाएगी, ठीक है, इसी तरीके के holes को हम लोग क्या कहते हैं, slit कहते हैं, ठीक है, और Fronhofer ने क्या क्या, single slit का use किया, तो यहाँ पर हम लोग single slit का use करेंगे, ठीक है, आगे चाहेंगे, तो Fronhofer ने जो diffracting devices यूज कि monochromatic source of light लिया, कहीं पर एक monochromatic source of light लिया, s, maybe हो सकता है, यह light, white light भी हो, तो depend कर रहा है, कि आप किस तरीके का source लेंगे, वैसा आपको fringes मिलेगा, screen पर, ठीक है, और मान लीजिए, कहीं पर infinity पर, कहीं infinity पर एक screen, a, b, रखा हुआ है, ठीक है, infinity पर कहीं पर, एक screen है, a, b, ठीक है, क्योंकि fronhofer ने जो भी अपना devices को set किया था, वो infinite distances पर रखा था, ठीक है, अब देखें, यह जो monochromatic source है, इस source से जो light आएगा, या ऐसा कहें, इस source से जो light निकलेगा बाहर, वो तो multiple directions में निकलेगा, ऐसे, हैना, ऐसे, कुछ straight निकलेगा, कुछ ऐसे निकलेगा, हैना, कुछ इधर जाएगा, हैना, तो वो हर direction में जाएगा, तो यह जो light है, यह light इस screen तक पहुंचते पहुंचते क्या होगा, फैल जाएगा, हैना, पूरा light क्या होगा, फैल जाएगा, बिखर जाएगा, हैना, यह ऐसा कहें, इसका जो intensity है, यह intensity डाउन हो जाएगा, बिल इस लाइट को डाइक्टली एक स्लेट पर एक सिंगल स्लेट पर फोकस करता है चलिए यहां पर कहीं पर आप एक सिंगल स्लेट ले लिजें यहां पर ठीक है कुछ ऐसे करके एक सिंगल स्लेट ले लिजें यहां पर ठीक है इस सिंगल स्लेट है माल लेते हैं इस स्लेट का एज एज को हम लोग ए ले लिए और इस एज को बी ले लिए ठीक है और यह दोनों क्या है साप एज़ेस है ठीक है लेकिन यह जो स्क्रीन है इन दोनों के बीज भी तो infinite distances है तो यहां से जो light आएगा यह light भी तो screen तक जाते जाते भी खर जाएगा इसलिए फ्रोन होफर ने क्या किया एक और converging lens यूज किया slit के बाद ताकि जो भी लाइट इस slit से बाहर निकले वो इस lens पर आ करके जो है direct collect किया जासा कि स्क्रीन पर या फिर ऐसा के फोकस किया जा सके इस क्रीन पर जिससे की हमें diffraction patterns मिले देखे कुछ ऐसे अब हुआ क्या कि जो हमारा सोर्स है उससे multiple directions में light निकल रहा है वो फैल जाएगा इसलिए फ्रोन होफर ने एक कुछ ऐसे करके के एक converging lens का use किया कुछ ऐसे कुछ ऐसे converging lens का use किया और जब यह light इस convergence lens पर fall करती और जब यह light फॉल करती है तो होता क्या है कि कुछ light ऐसे पास हो जाती है इस तरीके से पास हो जाएगी स्ट्वेट दम ठीक है और जो यह जो दो राइट लाइट रेस हम ले रहे हैं ठीक है यह दो लाइट रेस को यह कुछ ऐसे प्लेन वेव फ्रंट की तुरह ऐसा कहें पैरलल वेव में फोकस करता है सुकर्ण एक लेफिन में नादकर यह त्राइट कि लाइट प्लेर्व दोवेव फ्रंट जाएंगे अब देहां से जो लाइट ही यह चार्ण है छाप द सूब यहां से लाइट होंगा दिफ्रेक्ट हो जाएंगी हाना ठीक है डिफ्रेक्ट होगी light तो वो diffracting light को भी हमें screen पर collect करना है हाना लेकिन अभी हमने कहा हिन दोनों के बीच infinite distance है तो यहां से light को collect करने के लिए फ्रनफर ने एक और lens का use किया एक और converging lens का use किया कुछ ऐसे देख लीजिए कुछ ऐसे एक और converging lens का उन्होंने use किया अब देखेए यहां से जो light आ रही है यह दोनों जो light है यह दोनों क्या होगा कहीं इस screen पर जा करके एक पॉइंट ओपर मिलता है यह दोनों रेज ठीक है कुछ ऐसे اللہ है मैं कुछ ऐसे मिलता है स्क्रीन पर जाकर अब देखेऊ यह जो ॐ है ये जो ॐ है और यह ज्यू को धूर यहिण नहीं होता है अगर हम लोग कि लिःगें और और इन उध्य बीच में किसी भी तरह कोई सीज डिफरेंस नहीं होता है ठीख कि सनफ पाध डिफ्रेंस भी 0 होता है अगर हम लोग अगर हमें यह उसलीड का ajadas a और ब्रसी निकाल है तो नों का डिस्टेंस सेम आएक newest the यह प एंगल थीटा पर डिफ्रेक्ट कर जाती है ठीक है यह जो एंगल है यह वाला यह एंगल चलिए थीटा एंगल है ठीक है यहां से जो लाइट है वो थीटा एंगल डिफ्रेक्ट कर जा रहे हैं कुछ ऐसे यहां से भी कुछ ऐसे लाइट जो थीटा एंगल डिफ्रेक्ट कर ज यहां पर हमें कुछ pattern मिले गाड़िफ्र まट अब देख़ें यहां पर हमने ठीटा형ल मेरा सोरे यह यह वाला यह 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 जो हमारा lens है इसे आप L1 ले लिजे इसे L2 ले लिजे ठीक है यह हम लोग बिल्कुल same setup का use करेंगे अपने mathematical analysis में ठीक है अब देखिए जब लोग mathematical analysis करेंगे तो वहाँ पर हम लोग 6 steps का use करेंगे ठीक है हम लोग total 6 steps का use करेंगे वहाँ पर वो क्या हम लोग क्या करते हैं यह जो distance है यह वाला ठीक है इस distance को चली small d ले लिजे ठीक है और करना क्या है हमें path difference find out करना होता है सबसे पहले a piece और bp से ठीक है तो यह जो path difference है वो हम find out करने के यहाँ पर एक normal को drop करते हैं ठीक है और इसी से path difference find out करते हैं क्योंकि interference में क्या होता था कि हमें पहले path difference find out करन मिल जाते थे लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट है मैक्सिमा और मिनमा के कंडिशन्स फाइंड आउट करने के लिए हमें इंटेंसिटी को फाइंड आउट करना होता है देखिए तो हमारा जो सबसे पहला उससे सबसे पहलए इसे पहले करेंगे फिर छे से करेंगे फिर से जोर्डिकषल करेंगे और यह जो 누가 capital R से represent करते हैं जह हमें resultant amplitude मिल जाएगा तो इस resultant amplitude के बाद हम लोग क्या करेंगे intensity calculate करेंगे जिसे हम लोग I से represent करते हैं और यह equal होता है resultant amplitude के squares वो है हम लोग find out करते हैं condition condition for central maxima condition condition of minima minima के condition को find out करते हैं उसके बाद हम लोग find out करते हैं जो number 7 होता है condition for condition of secondary maxima हम लोग secondary maxima का condition find out करेंगे secondary इसे उपर कर लेते हैं थोड़ा सा secondary maxima तो हमारा जो आने वाला वीडियो है उसमें हम लोग from hofer diffraction at a single slit के mathematical analysis को करेंगे जहां पर हम लोग इन सातो steps का यूज करेंगे ठीक है तो चलिए मिलते हैं अपने mathematical analysis के वीडियो में और आशा करते हैं कि आपको ये वाला जो experimental setup है from hofer diffraction का वो अच्छे से समझ में आ गया होगा तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद है